हेलो स्टुडेंट मैं अनुपाल, स्टुडेंट देखेगा हमारा ये कॉंप्लेक्स एनिलाइसिस में एनिलैटिक फंक्शन का चैप्टर चल ला है और इस चैप्टर में अभी तक मैंने आपको कोचिस रायमन एक्क्वेशन का डेरिवेशन कराया है उसकी नैसिसरी और सफिस अगर आप लोगों ने अगर वो लेक्शन नहीं देखेगा तो मैं आपसे ये कहना चाहूंगा पहले आपना उन लेक्शन को देखेगा तभी आपको ये चैप्टर समझ में आएगा देखेगा आज हम इस चैप्टर में कुछ और डेरिवेशन करते हैं जैसे कि हमारा अनिल function है w equals to fz होता है उसका derivative find out करना है कि इसमें polar form में ये दियान रखना है आपको ठीक तो to prove that देखेगा ये relation आपको प्रूफ करके लाना है तो देखेगा इसका हम प्रूफ करते हैं ठीक है तो देखेगा हमने कार्टिकल कराया था प्रिविएस लेक्शर आप देखेगा उसमें कोची स्राइमन एक्वेशन है किसमें इन पोलर फॉर्म है वी हैव कोची स्राइमन एक्वेशन इन पोलर फॉर्म देखेगा स्टूएंट कोची स्राइमन एक्वेशन इन पोलर फॉर्म क्या था डैल यू अपॉन डैल आर एक वस्टू वन अपॉन आर डैल वी अपॉन डै ठीक है इसी तरह से एक रिलेशन ये था डेल वी अपॉन डेल आर इसको धियां लखेगा एक्वस्टू माइनस का वन अपॉन अपॉन आर डेल यू अपॉन डेल थ्रीटा तो यह हमारे पास कोची स्राइमन एक्वेशन या सियार एक्वेशन किसमें है पॉलर फॉर्म में तो हमने क्या है इनको स्कॉयर करके एड़ कर दिया तो सिंपल क्या बचेगा आर स्कॉयर आप लोग सुग जाएंगे कॉस इसको हमने डिवाइट कर दिया वाइअपॉन x, तो r sin theta divided y r cos theta, r से r आपका cancel, तो दिखेगा ये आपका r square की value आगई, कितना x square plus y square, एंड यहां से दिखेगा sin upon cos क्या बनेगा आपका 10th theta, तो अगर आप theta की value calculate करते हैं, तो ये दिखेगा 10 inverse y upon x, इन values का use होगा, इसलिए हम find out करने हैं, तो r square को partially differentiate कर लिजेगा, आप x के respect में, r square का 2r, r का del r upon del x, x square का 2x, आपका 2 से 2, cancel, फिर आप दिखेगा del r upon del x की value कितना जाएगा, x upon r, फिर आप दिखेगा x, x का value कितना दिखेगा, r cos theta, तो ये value आप put कर दीजेगा, r से r, cancel, तो आप दिखेगा है, del r upon del x, ये value हमने calculate कर लिया, कितना निकल गया रहा है, cos theta, इसी तरह से इस r square को partially differentiate करो, आप y के respect में, del r upon del y, y square का 2y, तो अब आप देखेगा, del r upon del y, तो ये value कितना जाएगा, y upon r, y की value देखेगा, कितना है, r sin theta upon r, r से r, cancel, तो फिर आप देखेगा, del r upon del y, ये value किया निकल कर आया, आपके पास sin theta, ठीक है, इसी तरह से ये theta को भी partial differentiate करो, आप x के respect में, देखे रहे हैं, del theta upon del x, 10 inverse का क्या होगा, 1 upon 1 plus y square upon x square, आप किस के respect में कर रहे हैं, देखेगा, x के respect में कर रहे हैं, तो minus का y upon x square, ठीक ना, x के respect में कर रहे हैं, तो आगे देखेगा, थोड़ा calculation करते हैं, x square उपर पहुँचेगा, तो minus का y upon x square plus y square, फिर अब आप लोग देखेगा, del theta upon del x, y की value आप देखेगा, कितना है, minus का r sin theta, x square plus y square की value कितना है, r square, तो अब आप देखेगा, del theta upon del x, तो minus का क्या बचेगा, sin theta upon r, तो ये हमारे पास किसके value आगे है, del theta upon del x के value, इसी तरह से आप इसको ना, partially differentiate करेगा, य के respect में, दोखो, y के respect में करते हैं, 10 inverse का 1 upon y के respect में आप करेंगे, तो y square upon x square, फिर y के respect में करें, y का 1 होगा, तो 1 upon x, calculation को देखेगा, x square हमारा ये उपर पहुचेगा, तो x upon, क्या बचेगा, x square plus y square, तो अब आप देखेगा, del theta upon del y, x की value देखेगा, कितना है हमारे पास, r cos theta, x square plus y square, कितना है, r square, तो आप देखे रहे हैं, del theta upon del y, तो cos theta upon r, ठीक, तो ये आपने यहां से calculate कर लिए, del r upon del x, del theta upon, sorry, del r upon del x, del r upon del y, del theta upon del x, del theta upon del y, इन सभी values का use होगा आगे, देखेगे, आभी हम इनका use करते हैं, देखेगा, जब हमने आपको derivation कराया था, Cochis Raiman equation का necessary condition, बहाँ पर एक, ये relation हमने drive किया था, तो लिखेगा, we have, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि, अपना पुराने lectures को देखेंगी, तभी आपको समझ में आएगा, और जो लोग इन lectures को starting से देखें, उनके लिए कोई problem नहीं होगी, dw upon dz, partial differentiate की बरावर था, तो देखेंगा, dw upon dz की value क्या था, dw upon dz, अभी कैसे आया, ये necessary condition में कराया था हमने आपको, ठीक है, तो अब आप देखेंगा, यहाँ पर थोड़ा partial का use करते है, x हमारा जो है polar coordinate, r और theta के उपर depend है, तो इस del upon del w upon del x, हम ऐसे लिख सकते हैं, del w upon del r, और del r upon del x, और theta की उपर भी depend है वही, तो ये देखेगा, del w upon del theta, और del theta upon del x, इस तरह से लिख सकते हैं, फिर आप देखेगा, dw upon dz, चीक है, इसी का में derivative निकालना है, तो देखेगा, del r upon del x की कहीं value निकाली है, del r, फिर आप देख रहे हैं, del theta upon del x, del theta upon del x की value ये है, minus का sin theta upon r, और ये value क्या रखा हमने है, del w upon del theta, ठीक है, अब according to this, ये देखो relation हमने कालते हैं, dw upon dz, ये देखेगा, यहाँ पर क्या आ रहा है, आपके पास, e to power minus i theta, del w upon del r, तो देखेगा, आप लोग इस आर्टिकल को, dw upon dz, फिर आप देखेगा, cos theta, del upon del r, ये w देख रहे हैं, w को आप क्या लिख सकते हैं, u plus iv, इसी तरह से, इसको लिखेगा, minus sin theta upon r, और ये आपका, w आ रहा है, इसको आप क्या लिख सकते हैं, u plus iv, तो फिर देखेगा, dw upon dz, अब ना इसको, partial differentiate करते हैं, भाई, r के respect में, तो देखेगा, del u upon del r, i फिर आपका, ये आएगा, del v upon del r, इसी तरह से, next देखेगा, minus sin theta upon r, theta के respect में करेंगे, del u upon del theta, i, del v upon del theta, ठीक ना, ये differentiate कर दिया, आप लोग प्रूफ को भी थोड़ा observe करेंगे, देखें कि ये r में आ रहा है, यहां तो r सही आ रहा है, लेकिन यहां पर क्या रहा है, theta आ रहा है, इस theta को भी r में change करना पड़ा है, कहां से change करेंगे, in CR equation से, देखेंगे, del u upon delta, यह देखराएं, आप del u upon delta, इसकी value आप इस relation से निकालेंगे, वो क्या है, del v upon delta, उसकी value आप इस relation से निकालेंगे, तो यह value आप यहां पुट करिएगा, इसको अभी आप इस तरह से ही लिखेगा, cos theta, और देखेगा कितना रहा है डेल U upon डेल R, आई, डेल V upon डेल R, ठीक है, इस तरह से लेखेगा माइनस का, साइन थ्रीटा upon R, यह जो कोचिस राइमन एक्वेशन हमारी किसमे है, पोलर फॉर्म में, उसका मैं यूज कर रहा हूँ, ठीक है, देखेगा, डेल U upon डेल थ्रीटा, तो R आपका इधर आजाएगा, और क्या उचेगा, डेल U upon डेल R, इस तरह से आजाएगा, ठीक है, तो यह देखेगा, आप DW upon DZ, थोड़ा सा कैलकुलेशन और करते हैं, देखेगा, कॉस्ट रेटा, आप लोग देखेगा, डेल U upon डेल R, आई, डेल V upon डेल R, ठीक है, दे यार कैंसल हो रहा, साथ में आई कॉमन लिया आपने, तो देख रहे हैं, आप साइन्स रीटा, इस सिटेप में देखो, आई हमने कॉमन लिया, तो डेल U upon डेल R, यहां तो आई नहीं आ रहा, तो आई से आपने डिवाइट करा, और आई से आपने मल्टिप्लाई किया, इस डेल R, ठीक है न, इसको देखेगा, माइनस का, आई साइन्स रीटा, फिर आप देख रहे हैं, डेल U upon डेल R, आई इंटो आई क्या होता, आई स्कॉाइर, आई स्कॉाइर का उतला, माइनस वन, और यह माइनस माइनस प्लस, इस तरह से लिख दिया हमने, अब आप हैं, कॉस्ट रीटा, माइनस का, आई साइन्स रीटा, और यह टर्म आपका कॉमन आ गया, डेल U upon डेल R, और आई डेल V upon डेल R, तो देखेगा, DW upon डेल, यह टिक्रमेटरी के फॉर्मले से, आप इसको क्या लिख सकते हैं, A to power minus I रीटा, और इसको आप देखेगा, डेल upon ड डेल R, और इसको आप लिख सकते हैं, U plus IV, आप जानते हैं, जो हमारा W होता है, W equals to, आप लोग जानते हैं, F of Z, और F of Z किसके वरावर होता है, U plus IV के, तो आप लोग देखो, DW upon DZ, तो E2 power minus I3, यह हमारा क्या बन गया, W function बन गया, डेल, W upon डेल R, तो आटिकल में क्या था, derivative of W, W का derivative निकालना किसके form है, polar form में, देखो, DW upon DZ, यह relation आपका आचुका है, अभी यह relation बचा है, यहाँ differentiate किसके respect मारा है, ठीक है, यह first तो आपने proof कर दिया है, second भी करेंगे, अभी आप, आप ऐसा करेंगे, यह first question माना न, इसको आप second कह दीजेगा, इसको आप third कह दीज equation 2, आपने na equation 2 ले लिया, DW upon DZ, तो देखेगा equation 2, यह आप equation 2 न, इसको consider कर लिजेगा, यहाँ पर use होगा, from equation 2 को लिजेगा, देखेगा, यह क्या हैगा, cost theta, और यह आपका बचेगा, del U upon del R, I, del V upon del R, फिर आगे देखेगा, minus का sin theta upon R, फिर आप लोग देखो, del U upon del theta, plus I, del V upon del theta, फिर आप लोग देखे रहे हैं, यह proof जो आ रहा है, यह theta के respect में differentiate आ रहा है, theta तो हैं आ रहा है, अब इसको change करना पड़ेगा, यहाँ पर देखेगा, हमने किसको change किया था, स्टर्म को change किया था, क्योंकि proof R में आ रहा था, इस बार स्टर्म में देखेगा, proof किस में आ रहा है, theta तो theta, यहाँ theta तो यह change आपको करना पड़ेगा, तो CR equation जो हमने अभी erase कर दी है, उसी को देखो, उसका use करो, ठीक है, तो CR equation के है, हमारा del u upon del r, किसके equal है, 1 upon r del v upon del theta के, ठीक है, इसी तरह से del v upon del r, किसके बरावर होगा, minus में आता है वही, i upon r del u upon del theta, ठीक है, तो इस टर्म का हमने use किया, minus sin theta upon r, del u upon del theta, i, del v upon del theta, यह value आजाएगा आपका, तो फिर अब आप लोग देखो, dw upon dz, ठीक है, करेंगे, देखेगा, cos theta तो यह चल ला है, अब आप यहाँ से यह करिएगा, यह जैसे del u upon del theta में पहले बनाना, minus का यहाँ से common लेजिएगा आप, देखेगा हमने यहाँ minus का i upon r common ले पर यह देखेगा, क्या उचेगा, del u upon del theta, ठीक है, minus i upon r, यहाँ देखेगा, minus तो आगया, r लेकिन i नहीं है, तो 1 upon i, फिर i से multiply और divide, del v upon del theta, minus sin theta upon r, फिर आप देखेगा, del u upon del theta, i, del v upon del theta, यह value आपका, फिर आप लोग करिएगा, इसको dw upon dz, तो देख रहा है, minus का i upon r, क्या बचेगा, cos theta, ठीक है, इसका calculation करते हैं, del u upon del theta, i square का मतलब क्या होगा, minus 1 plus i, del v upon del theta, इस तरह से आगया, और फिर अब आप देखेगा, minus का sin theta upon r, और यह factors आ रहा है, del u upon del theta, plus i, del v upon del theta, ठीक है, आप देखेगा, यह factors आपका common आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो इसको आप common ले लिजेगा, dw upon dz, देखेगा, common हमारा क्या आ रहा है, यह according to proof भी देख लिजेगा, जैसे कि, suppose, minus का i upon r, यह common लिया, ठीक न, और फिर आप देखेगा, यह common आ रहा है, del u upon del theta, plus i, del v upon del theta, ठीक है यह हमने common लिया, तो आप देख रहे हैं, cost theta, minus का i upon r हमने common लिया है, और minus तो यह रहा है, लेकिन i आपका यहाँ पर नहीं है, तो 1 upon i, इसी step में i से multiply, और i से divide, तो फिर calculation करिएगा, dw upon dz, minus i upon r, फिर आप देखेगा, यह इसको न, इस तरह भी लिख सकते हैं, देखेगा, del upon del theta, और क्या होचेगा, u plus iv, और फिर आप लोग देखेगा, cost theta, i square का मतलब क्या होता है, minus 1, तो minus i sin theta, फिर अब आप लोग देखेगा, dw upon dz, यह trigonometry का formula बना हमारा, minus का i upon r, इसको क्या लिख सकते हैं, e to power minus i theta, w हमारा किसके इक्वल होता है, u plus iv के, तो आप देख रहे हैं, del w upon del theta, यह हमारा fourth equation, तो देखेगा, यह second proof आप आपका आचुका है, ठीक, इन दोनों को combine कर दीजेगा, तो लिखेगा, from equation, third and fourth से, तो यह derivative, आपने एक complex analytic function, जो हमारा w है, उसका आपने derivative है, calculate किया है, तो देखेगा, क्या आएगा, e to power minus i theta, del w upon del r, ठीक न, equals to, यह देखेग minus i upon r, e to power minus i theta, और del w upon del theta, ठीक है, इस तरह से आएगा, तो यही तो article करना था आपको, कि analytic function है, उसका आप derivative calculate करिएगा, किस format calculate करिएगा, polar form में, तो polar form में हमने यह article किया है, ठीक है, दिखेगा, student, next हमारा theorem ही यह है, बहुत important theorem है, इसका questions में use होता है, इसलिए मैं आपको यह करा रहा हूँ, दिखेगा, हमारा क्या है, यह, del square upon del x square, plus del square upon del y square, equals to 4 del square upon del z, और del z var, ठीन, एक relation, एक theorem है, बहुत use है, इसका, तो दिखेगा, इसका हम proof करते हैं, दिखेगा, आप लोग जानते हैं, हमारा complex number होता है, we have, z equals to complex number, क्या होता है, x plus i y, अगर दिखेगा, इसी का suppose हम conjugate find out करते हैं, तो x minus i y, यह निकल कर आएगा, अब हमने क्या किया, कि इन दोनों complex number को add किया, तो add करने पर आप देखेगा, 2x, और x की value क्या निकल कर आएगा, 1 upon 2 z plus z bar, ठीक है, इसी तरह से देखेगा, अगर मैंने इन दोनों को subtract किया, इसको इसमें से subtract कर दीजिएगा तो क्या बचेगा, 2y, y, अगर हम y की value calculate करते हैं, तो 1 upon 2y, z minus z bar, तो यह आप लोग देख रहे हैं, किसकी value calculate किये हमने, x and y की, ठीक है, अब इस x को, देखेगा, क्या करते हम, x को partially differentiate करते हैं, z के response, दोको z यहां आ रहा है, क्या जाएगा, 1 upon 2, इसी तरह इस x को partially differentiate करते हैं z bar के respect में, तो देखेगा, कितना आएगा, 1 upon 2, इसी तरह इस y को partially differentiate करते हैं, z के respect में, तो कितना आएगा, 1 upon 2i, इसी तरह इस y को partially differentiate करते हैं, z bar के respect में, तो यह कितना जाएगा, minus का 1 upon 2i, इनका आगे जाकर use होगा, ठीक है, तो यह value हमने calculate कर लियागा, अब देखेगा, हमने consider किया है जो किस के उपर depend x और y के उपर depend है अब आप लोग यहां देखिए गा एक्स और y किस के उपर depend है जेड़ एंड जेड वार देखो x के value z and z वार y के value z and z वार तो हम यह भी कह सकते हैं कि f हमारा जो function है वो जेड और जेड वार के उपर depend होगा ठीक है तो दिखेगा partial derivative का अब हम use कर रहे हैं कि डेल f अपॉन डेल z कहा जाए आपसे ठीक तो दिखेगा z, z जो हमारा है वो किस के उपर depend हो रहा है x and y, z वार है ये भी x and y के उपर depend हो रहा है तो partial derivative से हम इसको ऐसे लिख सकते हैं फिर देखेगा ये value रखो del x upon del z आपने calculate किया कितना आ रहा है वान अपॉन टू डेल f अपॉन डेल x ठीक है फिर आप देखेगा del y upon del z ये value कितना कितना है आपका 1 upon 2 i del f upon del y और थोड़ा सा solve करना चाहते हैं आप देखेगा del f upon del z 1 upon 2 आपका ये common आ रहा है del f upon del x और ये देखेगा 1 upon i del f upon del y समझ में आ रहा है देखेगा ये निकल कर आया है और अगर हम यहां से इस partial derivative की value निकलना चाह रहे हैं किसके respect में z के respect में तो देखेगा क्या निकल कर आएगा 1 upon 2 del upon del x 1 upon i del upon del y इसको न आप equation second कह दीजेगा इसी तरह से again आप find out करिएगा del upon del z bar देखेगा del upon del z bar ये value find out करते हैं तो आप दिख रहे हैं वही same process जैसे हमने यहां किया था del f upon del x और del x upon del z bar क्योंकि z bar भी हमारा x और y के उपर depend है इसी तरह से देखेगा del f upon del y और del y upon del z bar इस तरह से कर दीजेगा फिर देखेगा del upon del z bar दिखने हैं आप del x upon del z bar कहीं निकाला है calculate किया देखेगा कितना है आपका 1 upon 2 तो value put कर रहा हूं देखेगा del f upon del x फिर आप देखेगा del y upon del z bar ये value कितने माइनस 1 upon 2i और del f upon del y ठीक हाँ f रह गया वही हाँ f लिख लेजेगा del f upon del z bar ये value आप calculate कर रहे हैं तो 1 upon 2 फिर आप देखेगा क्या आएगा del f upon del x माइनस का 1 upon i del f upon del y ठीक है तो जैसे हमने del upon del z की value दर calculate किया ता उसी तरह से आप ये भी calculate कर सकते हैं del upon del z bar 1 upon 2 del upon del x माइनस का 1 upon i del upon del y इन दोनों को combined करके आप third equation कह दीजेगा ठीक है आपको देखेगा ये relation यहाँ find out करना ये relation proof करके लाना है तो देखेगा किस तरह से हम करेंगे del square del z del z bar इसको अगर हम लिकर चलते हैं f लिख लिजेगा आप यहाँ तो partial की definition से del upon del z और ये देखेगा del f upon del z ठीक तो इसी लिए तो हमने ये del upon del z नहीं देख रहे हैं आप देखो del f upon del sorry ये z bar है तो यहाँ del z bar आएगा ठीक है तो ये इसी लिए हमने ये value calculate किया देखो एक value यह आ रहा है इन values को आप यहाँ रखेगा del z del z bar तो देखेगा ये value आपने हाँ calculate किया 1 upon 2 del upon del x और plus का देखेगा 1 upon i del upon del y हाँ इसकी value देखेगा कहां पर है ये है ये value रखो 1 upon 2 del f upon del x minus का 1 upon i del f upon del y ये value हमने यहाँ put कर दिया ठीक है अब देखेगा इसका calculation अगर आप करेंगे del square f del z del z bar तो अब आप लोग देखेगा 1 upon 2 ठीक operate करते हैं इसको देखो 1 upon 2 1 upon 2 की तो multiply होगा कितना आएगा 1 upon 4 इसको यहाँ करेंगे देखो del upon del x को operate करते हैं अगर ऐसे देखो del upon del x क्या बचेगा आपका del f upon del x फिर इसका partial differentiate करें x के respect में del upon del x यह कितना है माइनस का 1 upon i del f upon del y इसी तरह से इसको operate करेंगा 1 upon i del upon del y del f upon del x फिर देखेगा प्लस माइनस माइनस रहेगा लेकिन i square आ रहा तो यह प्लस बन जाएगा ठी ना प्लस हो गया आपका प्लस माइनस माइनस i square का उतलब माइनस 1 प्लस हो गया फिर आप देखेगा del upon del y और जी del f upon del y यह calculation आप करिएगा del square f del z del z bar ठीक है फिर आप देखेगा 1 upon 4 इसको partial differentiate अगर आप करते हैं x के respect में तो यह निकल के आएगा plus minus minus आएगा 1 upon i del square f और del x del y ठीक है इसी तरह से यह देखो 1 upon i del square f और क्या बचेगा del y upon del x फिर यह देखेगा plus del square f और del y square यह value आजाएगा तो देखेगा यह plus का है यह minus का आपका cancel हो गया क्योंकि समेट्रिक होते हैं यह देखो sorry क्योंकि यह दोनों value सेम होगा आपका तो यह cancel हो गया फिर आप देखेगा 4 आ रहा है 4 को आप इस साइड लिखकर आए del square f del z del z bar और आगे देखेगा क्या बसता है यहां से del square f upon del x square और del square f upon del y square देखेगा क्या relation proof करना था आपको यह तो relation proof करना था तो यह आ गया f उमारा दोनों तरफ operator और एक तरह का यह operator आगया आपका del square upon del x square del square upon del y square equals to देखेगा del square del z del z bar यही तो proof करना था आपको relation sorry 4 रहा गया लिखने के लिए ठीक है देखो यही तो आपको proof करना था 4 यह आ गया आपका क्या आथा del square upon del x square plus del square upon del y square equals to 4 del square upon del z और del z बार ठीक है बहुत important article है questions में इसका हम directly use करेंगे so student उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज मैंने जो analytic function में जो आपको articles करा हैं वो समझ में आये होंगे और अगर आप लोगों को मेरा यह lecture पसंद आया है तो please मेरे इस lecture को आप अपने friends में share करिएगा इसको like करिएगा और इस पर comment करिएगा और अगर आप लोगों ने मेरा channel subscribe नहीं किया तो please मेरे channel को आप subscribe कर लिजिएगा Thank you